मैं चाहता हूं उस मासूम आदिवासी औरत को इंसाफ मिले। कोर्ट इंसाफ नहीं करेगी तो मैं सड़क पर उतरूंगा। सिर्फ कानून ही मेरा हथियार है। That's all.
Hello दोस्तों, आपका स्वागत है आपके और हमारे चैनल Collection Tag में। आज हम बात करेंगे दो फिल्मों के बारे में, जिसमें कार्तिक आर्यन की फिल्म धमाका और साउथ के सुपरस्टार सूर्या की फिल्म jay bheem शामिल है। और आपको बताएंगे इन दोनों फिल्मों का आज का कलेक्शन कितना रहा, कौन सी फिल्म ने मारी अभी तक बॉक्स ऑफिस और ओटीटी प्लेटफॉर्म पर बाजी और कौन बना ओटीटी का सबसे बड़ा किंग। तो दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं साउथ के सुपरस्टार सूर्या की फिल्म jay bheem के बारे में। आपको बता दें jay bheem फिल्म का बजट सिर्फ दस करोड़ रुपए था। वहीं फिल्म को पब्लिक और क्रिटिक्स ने काफी ज्यादा पसंद किया और लगभग फोर पॉइंट फाइव स्टार रिव्यू दिया, जिस वजह से फिल्म के कलेक्शन में काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली। और फिल्म ने अपने पहले दिन ओटीटी के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए बारह करोड़ बीस लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। इसी के साथ फिल्म का दूसरे और तीसरे दिन का कलेक्शन काफी ज्यादा बढ़ा और फिल्म ने अपने दूसरे दिन भी काफी अच्छी पकड़ बनाते हुए तेरह करोड़ पचास लाख रुपए कमाए। लेकिन माना जा रहा था फिल्म का तीसरे दिन का संडे का कलेक्शन काफी कम रहेगा, लेकिन फिल्म ने अपने तीसरे दिन संडे को काफी बड़ा धमाका करते हुए jay bheem फिल्म ने अपने तीसरे दिन पंद्रह करोड़ चालीस लाख रुपए का धमाकेदार आंकड़ा पार किया। इसी के साथ इस फिल्म को अभी तक ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हुए उन्नीस दिन हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक jay bheem फिल्म अपने उन्नीसवें दिन यानी आज तीन करोड़ सतहत्तर लाख रुपए की धमाकेदार कमाई कर रही, जिससे फिल्म का उन्नीस दिनों का टोटल ओटीटी कलेक्शन एक सौ उननब्बे करोड़ अट्ठासी लाख रुपए हो जाएगा। और अगर इस फिल्म से कार्तिक आर्यन की फिल्म धमाका का कंपेयर करें तो धमाका फिल्म भी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हुई, वहीं फिल्म का बजट था तीस करोड़ रुपए। इसी के साथ इस फिल्म को भी पब्लिक और क्रिटिक्स से काफी अच्छा रिस्पॉन्स मिला और लगभग थ्री स्टार रिव्यू मिला, जिस वजह से माना जा रहा था यह फिल्म अपने पहले दिन ओटीटी प्लेटफॉर्म पर काफी अच्छी ओपनिंग करेगी। और ऐसा ही हुआ, क्योंकि फिल्म ने अपने पहले दिन ओटीटी प्लेटफॉर्म पर छह करोड़ दस लाख रुपए से भी ज्यादा की ओपनिंग की। इसी के साथ अगर फिल्म के दूसरे दिन यानी आज के कलेक्शन की बात करें तो रिपोर्ट्स के मुताबिक इस फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन में सात से आठ परसेंट की ग्रोथ देखी गई और हो सकता है यह फिल्म अपने दूसरे दिन यानी आज सात करोड़ पचास लाख रुपए के आसपास कमाई करे, जिससे फिल्म का दो दिनों का टोटल ओटीटी कलेक्शन तेरह करोड़ साठ लाख रुपए हो जाएगा। तो दोस्तों आज के ओटीटी कलेक्शन के मामले में तो कार्तिक आर्यन की फिल्म धमाका का कलेक्शन रहेगा ज्यादा, लेकिन लाइफ टाइम कलेक्शन के मामले में साउथ के सुपरस्टार सूर्या की फिल्म jay bheem मार लेगी बाजी, जिस वजह से लाइफ टाइम कलेक्शन के मामले में सूर्या की फिल्म jay bheem बनेगी सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्म और सूर्या बनेंगे इंडिया के सबसे बड़े ओटीटी किंग। इसी के साथ दूसरे नंबर पर रहेगी कार्तिक आर्यन की फिल्म धमाका। वहीं अगर आपने इन दोनों फिल्मों को देखा है तो आपको इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद आई और आप इन दोनों फिल्मों में से कौन सी फिल्म को कहोगे सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर और सबसे बड़ी फ्लॉप, कार्तिक आर्यन की फिल्म धमाका को या फिर साउथ के सुपरस्टार सूर्या की फिल्म jay bheem को? आपकी राय हमें नीचे कमेंट कर जरूर बताएं। और हमारे वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें और जाते जाते आपके और हमारे चैनल Collection Tag को अभी सब्सक्राइब का बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको लेटेस्ट bollywood news के box office collection की रिपोर्ट मिलती रहेगी सबसे पहले।